Free Study. तो फ्रेंड्स, इस वीडियो हम देखने वाले हैं SSC GD का जो आज थर्ड शिफ्ट हुआ है उसका एग्जाम एनालिसिस देखने वाले हैं। और यहाँ पर मैं आपको कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें बता दूँ, क्योंकि यहाँ पर क्या हो रहा है कि स्टूडेंट के साथ में दिक्कत ये आ रही है कि स्टूडेंट को टॉपिक से ही क्वेश्चन आ रहा है। ओके, मैंने कहा है आपसे, पहली चीज़ तो मैंने आपसे ये बोला है कि मैंने 16, 17, 18 और कल की जो वीडियो रहेगी वो रात तक आ जाएगी, मतलब थोड़ा सा उस पर काम रह गया है, मतलब 22 तारीख के जो कल के पूरे क्वेश्चन थे वो मिल गए मुझे, लेकिन उनमें एक्स्ट्रा फैक्ट और भी जोड़ना बाकी है। क्वेश्चंस के आंसर आपको कोई दिक्कत नहीं, वो मैं बता दूंगा 22 तारीख के, लेकिन उनमें क्या क्वेश्चन आ सकते हैं, क्या टॉपिक आ सकते हैं, वो थोड़ा सा ऐड करना बाकी रह गया, तो वो मैं ऐड कर दूंगा। 7-8 बजे तक वो वीडियो मिल जाएगी। ओके, कंप्लीट एनालिसिस के साथ में। अच्छा, ये वाली जो वीडियो है जो थर्ड शिफ्ट की है उसमें क्या क्या आया है वो पहले मैं बता देता हूँ। देखिए, यहाँ पर हम बात करें, स्टूडेंट बोल रहे हैं कि 3, 4 से 5 जो हिस्ट्री के क्वेश्चन आ रहे हैं, करंट अफेयर के क्वेश्चन आ रहे हैं, और करंट अफेयर का क्वेश्चन जो है 2020 और 19, ओके, और एक आध क्वेश्चन 21 का भी क्वेश्चन पूछे जा रहा है। जनरल साइंस के डेफिनेटली 3 से 4 क्वेश्चन आ रहे हैं। आर्टिकल से एक क्वेश्चन आई आई रहा है, यानी कि संविधान से रिलेटेड एक क्वेश्चन आ रहा है। और स्टैटिक जीके यानी कि नदी, रिवर वगैरह से संबंधित 4 या 6 या 5 या 6 क्वेश्चन आपके पूछे जा रहे हैं। ओके, और इससे पहले ये फर्स्ट शिफ्ट थी, उसके मैंने रियल रियल क्वेश्चन कराए थे, आप देख सकते हैं यहाँ पर। ओके, ये सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम में आए थे जो कि मैंने ऑलरेडी करवाए थे। और आप लोगों से मैंने कहा भी था कि टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, चिल्ला चिल्ला के बोलता हूँ, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, वीडियो को डिस्क्रिप्शन में उसे ज्वाइन कर लीजिए। तो टेलीग्राम ग्रुप है Online free Study लिखेंगे, डायरेक्ट लिखेंगे online free study, okay, free study direct लिख देंगे। ओके, स्टडी लिखेंगे, उसके बाद स्टडी में डबल बाय लगाएंगे, ग्रुप ज्वाइन कर लेंगे। टेलीग्राम की लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से भी आप ज्वाइन कर लेंगे। ओके, तो यहाँ पर हम देखेंगे पहला क्वेश्चन क्या था। पहला क्वेश्चन है लास्ट आइस एरिया जो खबरों में रहा वह किस महासागर में था। <clears throat> जो लास्ट आइस एरिया नाम का एक जो है जगह है, आपको बताना है ये कहाँ पर है। तो यह जो है अंटार्कटिका में रहा। कहाँ पर भी ये अंटार्कटिका का हिस्सा है, कहाँ है अंटार्कटिका का हिस्सा। ओके, अगला है हाल ही में खबरों में रहा जोलो द्वीप किस देश में स्थित है। तो देखिए करंट अफेयर के कितने, करंट अफेयर के 2 क्वेश्चन होते हैं। जोलो द्वीप क्या है, जोलो द्वीप जो है फिलीपींस में है। ओके, अगला क्वेश्चन निम्नलिखित में से विटामिन ई का स्रोत क्या है। तो स्रोत विटामिन ई का क्या है, ऑप्शन में से दिया था कि विटामिन ई का स्रोत क्या है, तो ओके ताजी सब्जी होती है, विटामिन ई का स्रोत होंगे, ऑप्शन आएगा E, vitamin E is the correct answer. Okay, <coughs> अगला क्वेश्चन है पेनिसिलिन, पेनिसिलिन किससे प्राप्त होता है। तो ऑप्शन में फफूंद दिया था, तो फफूंद बिल्कुल करेक्ट होगा। ओके, अगला क्वेश्चन आपके लिए सूर्य के सबसे निकट कौन सा ग्रह है? तो भैया पहली चीज़ तो सूर्य में आप जो बोलेंगे नौ ग्रह नहीं है, अब आठ ग्रह हो गए, ध्यान रखेंगे टोटल आठ ग्रह हो गए हैं। मिल्की वे हमारी जो है आकाशगंगा का नाम है। ओके, और यहाँ पर क्वेश्चन पूछा है सबसे सब पास का ग्रह तो बुध ग्रह है, और आपको अब ये बताना है कि पृथ्वी कौन से नंबर का ग्रह है और सबसे लास्ट वाला ग्रह जो है कौन सा है। पहला हमने देख लिया पृथ्वी कौन सा नंबर ग्रह है वो आपको बताना और लास्ट वाला ग्रह आपको बताना है। ओके, कमेंट करेंगे। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा प्रक्षेपास्त्र भूमि से वायु में जाने वाले प्रक्षेपा प्रक्षेपास्त्र, अच्छा प्रक्षेपास्त्र है भैया देखिए वायु से भूमि में जाने वाला प्रक्षेप शास्त्र जो है कौन सा है? तो ऑप्शन में दिया था Trishul, Trishul is the correct answer. क्या होने वाला? त्रिशूल होगा। ये हिंदी और जीके दोनों मिक्स था, तो हिंदी और जीके का जो थोड़ा सा मिक्सअप यहाँ पर दिया गया, याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है पेट्रोल की विस्फोटक ओके रोधी गुणवत्ता या विस्फोटक क्षमता बढ़ाने के लिए जो किसका इस्तेमाल किया जाता है? तो इसका इस्तेमाल करते हैं टेट्रा एथिलीन सीसे का। टेट्रा एथिल सीसे का जो है हम इस्तेमाल करते हैं। जो आपका पेट्रोल होता है, पेट्रोल में एकदम से विस्फोटक या हम बोल सकते हैं उसकी फ्लेम बढ़ाने के लिए, ओके उसकी गुणवत्ता बढ़ाने के लिए हम जो है टेट्रा एथिल का टेट्रा एथिल सीसे का यूज़ करते हैं। अगला क्वेश्चन, नेहरू ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? तो नेहरू ट्रॉफी बिल्कुल सिंपल है, किससे संबंधित है? फुटबॉल से संबंधित है। ओके, शास्त्रीय नृत्य जिसका ओके शास्त्रीय नृत्य बताना था उड़ीसा का, तो उड़ीसा का शास्त्रीय नृत्य ओके उड़ीसा का क्या शास्त्रीय नृत्य उड़ीसा किस प्रदेश की उपज है? अच्छा उड़ीसा, उड़ीसी सॉरी, अच्छा उड़ीसी जो, अरे यार उड़ीसी जो डांस है वो पूछा गया था, उड़ीसी है उड़ीसा, उड़ीसा का, बहुत सिंपल है। पांचवी पीढ़ी कंप्यूटर में क्या उपबंध नहीं था, क्या बंद नहीं था? तो ये जो है जो निर्वात ट्यूब जो है यहाँ पर ऑप्शन आएगा, यानी कि ये जो आएगा वो vacuum tube is the correct answer. Okay, अगला क्वेश्चन है मोनालिसा जो चित्र जो है यानी कि जो पेंटिंग है, जो फेमस वन पेंटिंग है वो किसने बनाई? तो ये लियोनार्डो दा विंची के द्वारा बनाई गई थी। रहस्यमय पेंटिंग भी कही जाती है, सबसे महंगी दुनिया की पेंटिंगों में से एक है। अगला क्वेश्चन है वह प्रथम महिला कौन थी जिनने सात प्रमुख सागर तैर कर पार किए? <coughs> बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, 2019 का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भैया, 2019 का करंट अफेयर देख लीजिए, 2019 करंट अफेयर है, सात महासागर तैर के पार किए थे, तो Bula Chaudhary is the correct answer होगा, Bula Chaudhary is the correct answer. देख लीजिए 2019 का करंट अफेयर आ रहा है, लेकिन ये top most important current affair है, रखेंगे। ओके, भारत के नियंत्रक एवं महालेखा का कार्यकाल कितना होता है? तो बहुत सिंपल, छः वर्ष का होता है। अगला क्वेश्चन पूछा था कोयले के उत्पादन में भारत का शीर्ष स्थान क्या है? ओके, अच्छा कोयले के स्थान भारत का शीर्ष स्थान जो है कौन सा, कौन सा राज्य है? अच्छा ये छत्तीसगढ़ नहीं है भैया, कोयले के में ये झारखंड है। क्या होगा? झारखंड। ओके, झारखंड होगा शीर्ष स्थान पर, ध्यान रखेंगे क्या होगा? झारखंड होगा। ओके, प्राणी प्रिय सा सही समानार्थी शब्द है। ओके, प्राणी प्रिय सा, प्राणी प्रिय का जो है एक प्राणी प्रिय एक, एक जो शब्द है उसका समानार्थी शब्द कौन सा है? तो इसका समानार्थी शब्द होगा अर्धग्नि। क्या होगा? अर्धाग्नि। ओके, अर्धांगनी, सॉरी अर्धांगनी। क्या होगा? अर्धांगनी। ओके, अगला क्वेश्चन है, दिए गए विकल्पों में से मारुत का पर्यायवाची क्या है? तो मारुत, मारुत जो होता है, मारुत को हम हवा बोलते हैं, वायु बोलते हैं, पवन बोलते हैं। तो ऑप्शन आएगा वायु, ऑप्शन में था तो क्या आएगा? वायु इज दी करेक्ट आंसर. क्या आएगा? वायु इज दी करेक्ट आंसर. तो जितने भी क्वेश्चन मिल पाए हैं मेरे पास मैंने आपको बता दिए हैं। तो आपको अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करेंगे वीडियो को। ओके, अगर शेयर नहीं किया है शेयर कर देंगे, और सब्सक्राइब नहीं किया है, नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करेंगे, क्योंकि सब्सक्राइब करने के बाद आपको बेल का आइकन आ जाएगा, उसे दबा दीजिएगा, जिससे क्या है आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। टेलीग्राम वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन जरूर करें, जिससे आपको वहाँ पर सारी वीडियोज़ की पीडीएफ वगैरह भी मिल जाएंगी। Thank you for watching this video. Best आपके एग्जाम के लिए, आपके रिजल्ट के लिए।